हेलो दोस्तो इत वीडियो में सॉफ्ट्वियर कॉंपवनेंट्स इसके बारे में बात करेंगे आखरी आ किआ होता क्या है और यह हमारे काम करता है की सबसे-स निए पता दिता हूं तो दूसको उस वाले पेस तक वाचने के लिए आप यहां से सर्चिंग पे आईए और यहां से पंट्रोल पैनल लिग देए आप कंट्रोल पैनल में खहीं से भी जा सकते हैं मुझे यहां से जाने में पड़ता है उसके बाद दूस्तो आपको यह व्यूवाइमें स्मॉल अप्शन मिल जाएगा तो दूस्तों इसके ऊपर आपको जितने यह दिख रहे हैं उपर के सैड में इसके उपर मैंने डीटेल में वीडियो बना दिया है अगर आप उपर की वीडियो को देखते हैंगे तो यह वाला वीडियो आपको बिलकुल भी हाट नहीं लगेगा और अपके सिस्टम में जो ऑपरेटिंग सिस्टम ढलता है वह भी क्या एक तरीके का सॉफ्टवेयर है तो दोस्तों यही सब चीजें सॉफ्टवेयर होती है और आप सॉफ्टवेयर के बारे में जानते हैंगे मैं इसको ज़्यादा डीटेल में कबर करुंगा नहीं पुरिज आप saftware जानते ही हुगे अब components की होते हैं दुसतों जो हमारा Software होता है वो काफ़ Saftware से मिलके बनाता है तो उसे हम components करते हैं यानी दूस्तों जो हमारा complete software होता है उसको छोटे-चोटे parts के अदर divide करके बनाяг जाता है वह हमारा components होता है तो दूस्तों जब आप किसी है उनके components को उसका यही वाला हमारा जो हिस्सा होता है क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि जो software होगी उसके अंदर आडियो वीडियो ग्राफिक्स या बहुत सारी चीज़ होती है तो उनके बीच में तालमेल बैठाने का काम ही करता यह वाला option कि तरीके से काम करता है चलिए मैं आपको बताता हूं तो दोस्तों आप माल लिजिए अपने सिस्ट्म में कोई MS-Ward चला रहे तो MS-Ward चलाते समय दूस्तों ऐसा नहीं कि आपके सिस्टम में सिर्फ MS-Ward ही चलेगा उस MS-Ward को चलाने के लिए भी काफी सारे आपके सिस्टम के components होते हैं जैसे चोटे-चोटे आपने देखा होगा कि डूस्ता आपके system components होते हैं hardware पार्ट हो सकता है या software कोई वीचे जो सकता है तो दूस्तों आप जब किसी software को अपने system रन कराते हैं तो आपके computer के काफी छोटे-छोटे component छोटे-छोटे चला रहे हैं माल लीजिए MSXL तो दोस्तों जब आप MSXL को चलाएंगे तो उसको भी चलाने के लिए आपके computer के छोटो-छोटे software रियूज होंगे ऐसा नहीं किसी आपके system में MSXL चलेगा उस MSXL को चलाने के लिए काफी छोटे-छोटे आपके system के software रियूज होते हैं तो दोस्तों वह भी क्या है उसके components है इसी तरह दोस्तों माल लीजिए powerpoint चला रहे हैं अपने system के लिए तो powerpoint आपके चलेगा ही चलेगा उसके साथ आपके system के लिए चोटे-चोटे components और भी चलते हैं तो यह उसके उत क्या होते components को दोस्तों आप देख रहे हैं कि आप अपने system में कोई भी अप्लिकेशन जो components होते हैं वो यूज होते हैं तो दोस्तों उनके बीच में जो ताल मेल बैठाने का काम होता है जो उनके बीच में आपस में communication का काम होता है यह इसी के द्वारा handle किया जाता है तो कि जब तक सभी components एक साथ मिल के काम नहीं करेंगे हमारा वो जो software होता है वो properly नहीं चल पाता है जब दोस्तों वो properly नहीं चलेगा तो हमें error वगेरा देगा यह बताएगा कि इस तरीका interrupted इसी तरह का हम तो यह message वागेरा आता है तो दोस्तों इसको fix वागेरा करने के लिए यह वाला option यूज होता है क्योंकि दूस्तों को update वागेरा रखेंगे अब तो हमारा system काफी अच्छा चलता है दूस्तों इसको update करना ज्यादा हाड नहीं है आप इसको पर click करिए आपक का मतलब ही होता है समान में यानि दुस्तों ऐसे software हमारे system के जो समाने रूप से यूज होता ही है अगर आप दूस्तों कोई भी application अपने system में रन करेंगे तो कुछ ना कुछ software ऐसे होंगे जो हर application में यूज होते हैं माल दीजिए भी मैं यहां से file manager खोल दू ब्राउजर खो होंगा अभी आपको इसके बारे में कुछ detail वगर दिखाए देगी देखें दूस्तों यहां पर दिख जाएगा यहां पर डिवास्टापर सफ्ट्वेर कंपोनेंट इसको मैंनुफेक्ट्टर में और यह होता क्या है हमारा ग्राफिक काड़ में तूकि आप जानते हैं यह अंगर का जो सफ़िएर होता है या जो आपर सॉसे फिन आपडता है या जोहर्ण ऑने मदद करते हैं तो दोस्तों यह एक दरीकाई का साफ्ट्वेर है जो कि जैनरिक कंपोनेंट्स है 직न गयों आप सकते हैं कोने के तो तो मदद करता है तो धिन्हें ह्त मी पेस्टामा क्ता प्रॉब्लम आती है तो आपको फोड़ा अपडेट वगर कर दीजिए इसको आपडेट करने का प्रोसेस वाई है आप ड्राइबर में आए यह अपडेट के उपर किलिक कि जिए इसको फूर आपडेट वगर हो जाएगा वैसे मेरे में पहले से अपडेट है तो यह करते हैं अगला है डिटेल और इवेंट इतना ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है अगर दोस्तों अब ये मेरा ऊपर का ये सब वीडियो देखते हैं तो इसके अंदर आपको ज्यादा परशानी नहीं होगी इसके अंदर भी वही सब चीज़े जो मैं उपर बताता है हूं तो के लिए खुला रहता है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक करके जाएगा चैनल पर पहली बारे इसको सब्सक्राइब करके जाएगा मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए चैन बारे खुला मैं करके जीफर का जा बारे जुबपिक करके ज लिए अच्छा 1 फमासा चैनल चैनल चाहले ङाएट'tरे बारे चैनल पर्दमने स्टाजल के लिए भाले सकश और वीटियो उनल खो रहाँ मिल diffuse 雨ले प्याल श्तॉल्ट